चलिए आज करते हैं कुछ नया। और नया क्या करेंगे? नया करेंगे इस घास से। शायद आप लोगों ने पहचान ली होगी, ये घास वही है जो हम लोगों ने नवरात्रों में बोई थी, BarleyGrass यानी कि जौ। जब हम लोग घट स्थापना करते हैं, कलश रखते हैं, तो साथ ही साथ जौ भी बोते हैं नवरात्रों पे। और मेरे ख्याल से मेरे बहुत सारे भाई बहन जानते भी होंगे। नमस्कार, Jugaadu Besty पर आज एक छोटा सा इसी BarleyGrass का जुगाड़। हालांकि हम लोग बचपन से देखते आए हैं, सुनते आए हैं कि पूजा के बाद मूर्ति विसर्जन और साथ ही साथ आ, ये जो हम लोग अपना बार्ले बोते हैं यानी कि जौ बोते हैं, तो इस घास का बाकी सभी पूजन सामग्री के साथ हम लोग प्रवाहित करते हैं किसी बहती हुई नदी में। पर अब धीरे धीरे लोगों की सोच बदल रही है, धीरे धीरे हम लोग जागरूक हो रहे हैं अपने पर्यावरण के लिए और अपना एक छोटा सा कदम बढ़ाना चाहते हैं हर उस सफाई की तरफ जो हमारे पर्यावरण को साफ रख सकती है। तो बहुत सारे लोग अब अपनी नदियों को गंदा नहीं करना चाहते हैं और मैं भी नहीं करती हूँ, पर यहाँ पर उन सभी भाई बहनों से माफ़ी मांगना चाहूँगी कि आप लोग जो भी करते हैं, आप लोग स्वतंत्र हैं अपनी सोच के लिए, पर जो मैं करती हूँ सिर्फ वो आपसे शेयर कर रही हूँ। तो कृपया करके मेरी इस बात को किसी धर्म से न जोड़ें, किसी आस्था से न जोड़ें। बस मेरा एक छोटा सा सुझाव, अगर आपको अच्छा लगे तो आप अपनाइए, नहीं अच्छा लगे तो छोड़ दीजिए। किसी तरह का कोई बहस का मुद्दा या कुछ ऐसे मन में कि मैंने आपकी भावनाओं का अपमान किया, आपकी आस्था का अपमान किया, ऐसा कोई भी मेरा इरादा नहीं है और इसके लिए मैं पहले से आपसे माफ़ी भी मांग रही हूँ। चलिए अब टॉपिक को बढ़ाते हैं आगे। देखिए, ये जो हमारी BarleyGrass है ना, ये ठीक उसी तरह से काम करती है जैसे कि हमारी WheatGrass. और कुछ दिनों पहले अपना WheatGrass का एक वीडियो मैंने पोस्ट भी किया था कि कितने सारे फ़ायदे हैं। महंगी महंगी जो हमें मार्केट में मिलती है Wheatgrass का पाउडर, तो Wheatgrass का महंगा महंगा पाउडर ना खरीद के हम लोग घर में इसको उगा सकते हैं और ताज़ी चीज़ के जितने फ़ायदे हैं शायद उतने फ़ायदे आपको किसी भी पाउडर में नहीं मिलेंगे। सेम उसी तरह से ये अपना ये BarleyGrass भी बहुत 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 फ़ायदेमंद। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है, ठीक उसी तरह से जैसे आपने Wheatgrass को इस्तेमाल किया। बस इस घास को हमें धुल लेना है, मिक्सी में पीस लेना है, छन्ने से छान लेना है और सुबह सुबह खाली पेट इस्तेमाल करना है। सब कुछ वही, रंग भी वही, रूप भी वही, गुण भी वही, बस फ़र्क इतना है जिस घास को आप नदी में प्रवाहित करने जा रहे थे उस घास को आप माता का प्रसाद समझ के ग्रहण कर सकते हैं। आपकी हेल्थ भी बनेगी और आपकी नदियां भी गंदे होने से बचेंगी। और ये मेरा अपना निजी सुझाव है, जैसा कि मैंने पीछे भी माफ़ी मांगी कि अगर आपको नहीं पसंद आता है तो आप छोड़ दीजिए। जो मैं करती हूँ वो मैंने आपसे शेयर किया और कुछ नहीं।
तो इस घास को अगर और भी आगे आप अपनी सेहत के लिए पीना चाहते हैं तो बड़े-बड़े गमलों में उगा सकते हैं, ठीक वैसे ही जैसे आप WheatGrass जो मैंने तरीका भी बताया था उगाने का, अगर नहीं देखा है तो वीडियो में शेयर कर दूंगी, उसी तरह से आप उगा सकते हैं जैसे आपने WheatGrass उगाई थी। चलिए, एक तो ये मेरा सुझाव था कि इस तरह से आप अपनी इस घास को इस्तेमाल कर सकते हैं। पर इन केस अगर आप इस घास को नहीं पीना चाहते, कभी-कभी किसी-किसी को कोई चीज़ सूट नहीं करती है या कोई भी दूसरा कारण भी हो सकता है, तो आप एक काम और कर सकते हैं, इस घास को बस यूं ही छोड़ दीजिए, चार छः दिन में अपने आप ये सूख जाएगी और इसको बस हाथ से मसल देंगे तो ये मिट्टी का ही रूप ले लेगी। मिट्टी में डाल दीजिए, खाद बन जाएगी, या फिर आप जो भी कंपोस्ट बनाने जा रहे हैं उसमें डाल दीजिए। तो यहाँ पर मेरे कहने का मतलब ये कि इस घास को आप अपनी सेहत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पौधों की सेहत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्जी आपकी कि आपने अपनी सेहत चुनी या पौधों की सेहत चुनी, दोनों केस में किसी का कोई नुकसान नहीं है, सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। आपको वीडियो कैसा लगा अपने विचार अवश्य व्यक्त करें और साथ ही साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें, जिससे कि आपके साथ साथ और सभी लोग भी इस घास को फेंकने के बजाय इस्तेमाल कर सकें। जल्दी फिर से हाजिर होती हूँ किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।